तो दोस्तों indian missile Series के आज के वीडियो से मैं आप लोगों को इंडिया के द्वारा डेवलप किए जाने वाले या ऑलरेडी डेवलप किया जा चुका एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलों के बारे में बताऊंगा। दोस्तों इंडिया के अगर एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलों के प्रोग्राम को देखा जाए तो इनमें सबसे प्रमुख मिसाइल है Nag missile. Even Nag missile का अगर जिक्र नहीं होता है तो इंडिया के एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलों के प्रोग्राम के बारे में जिक्र करना ही बेकार है। दोस्तों Nag missile असल में इंडिया के द्वारा डेवलप किया गया Third-generation के all weather fire and forget lock on after launch anti tank guided missile है। रिपोर्ट के मुताबिक इन मिसाइलों का रेंज 500 से लेकर 20 किलोमीटर तक है। दोस्तों डीआरडीओ की तरफ से इन मिसाइलों को ऐसे बनाया गया है कि ये सिंगल शॉट में करीबन 90% एक्यूरेसी के साथ दुश्मन को ध्वस्त कर सकता है। दूसरी तरफ मिसाइलों को बनाने के बाद 10 साल तक किसी भी तरीके का कोई भी मेंटेनेंस का आवश्यकता नहीं है। दोस्तों Nag missile के अगर टोटल प्रोग्राम को देखा जाए तो इसमें टोटल पांच अलग अलग टाइप के एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलों को डेवलप किया गया या फिर कहे तो Nag मिसाइलों के टोटल पांच अलग अलग वेरिएंट है, जिनमें सबसे पहले नाम आता है लैंड बेस्ड वेरिएंट जिसे मास्ट माउंटेड सिस्टम भी कहा जाता है। इसके बाद नाम आता है helicopter-launched Nag missile या फिर HELINA जिसे Dhruvastra भी कहा जाता है। इसके अलावा man-portable version जिसे MPATGM कहा जाता है और एयर लॉन्च वर्जन जिसमें बाद में इमेज infra-red सिस्टमों को बदलते हुए millimetre wave active radar homing seeker को लगाया गया है। जबकि सबसे आखिर में नाम आता है Nag Missile Carrier या फिर कहे तो tank buster, जो कि BMP-2 Infantry Fighting Vehicle के चैसिस के ऊपर लगाया हुआ Nag मिसाइलों के सबसे घातक वेरिएंट है। दोस्तों Nag मिसाइलों के डेवलपमेंट के अगर इतिहास को देखा जाए तो 1988 में डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के अंडर ही इन मिसाइलों के प्रोग्राम को शुरू किया गया था। मिसाइल के पहला परीक्षण 1990 में कंडक्ट किया गया था, जबकि इसके बाद मिसाइलों के कई तरीके के एडवांस इक्विपमेंटों के डेवलपमेंट हुआ और आखिरकार 1997 से लेकर साल 2000 के अंदर कई बार मिसाइलों के परीक्षण किया गया और साल 2001 में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से अनाउंस किया गया कि Nag मिसाइलों के फुल स्केल प्रोडक्शन शुरू होगा। जबकि इसके बाद से लेके अब तक Nag मिसाइलों के कई बार परीक्षण किया गया और Nag मिसाइलों के बेस पे अलग अलग मिसाइलों का डेवलपमेंट किया गया और दोस्तों इन्हीं सालों के दरमियान Nag मिसाइलों की ये पांचों वेरिएंटों को तैयार किया गया। Nag missile के अगर बेस वेरिएंट को देखा जाए तो इसका वजन करीब करीब 43 किलोग्राम है, जिसमें करीबन 8 किलोग्राम के वॉरहेड रहता है। इसका लंबाई 1.85 मीटर मतलब 6 फीट 1 इंच के आसपास है और इसका डायमीटर 0.2 मीटर मतलब 7.9 इंच के आसपास है। इसमें tandem charger, high explosive anti tank warhead का इस्तेमाल किया गया है और अगर इसके क्षमता को देखा जाए तो ये 900 मिलीमीटर के रिएक्टिव आर्मर या फिर रोल्ड होमोजीनियस आर्मर को भेज सकता है। मिसाइलों के अगर रेंज को देखा जाए तो इसके जो नाग वेरिएंट मतलब बेस वेरिएंट है वो 500 मीटर से लेकर 4 किलोमीटर के डिस्टेंस में टारगेट को ध्वस्त कर सकता है। इसके हेलीकॉप्टर लॉन्च वेरिएंट मतलब Dhruvastra का रेंज 7 से 10 किलोमीटर है, जबकि इसके फोर्थ जनरेशन के अपग्रेडेड मिसाइल जिसे स्टंट मिसाइल या फिर stand off anti tank guided missile कहा जाता है वो करीबन 15 से 20 किलोमीटर के रेंज में टारगेट को ध्वस्त करने का क्षमता रखता है। फिलहाल इसका इस्तेमाल इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स के द्वारा किया जा रहा है और इसके launch platform Nag missile carrier, हल रुद्र और लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।